Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. बच्चों, आज 22 July की SUPREME COURT की हियरिंग के जरिए हम लोगों को लग रहा था कि हमें फर्स्ट हाफ में ही पता चल जाएगा कि RENEET 2024 होने भी वाला है या फिर नहीं, लेकिन जिस तरीके से हियरिंग में डिस्कशन चल रहा है, बहुत ज़्यादा कम उम्मीद लग रही है कि आज भी हमें फाइनल जजमेंट मिलेगा या फिर नहीं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को फर्स्ट हाफ में जो भी हियरिंग का डिस्कशन हुआ वो बताने वाली हूँ, उसकी समरी देने वाली हूँ। बात हुई है फर्स्ट हियरिंग में दो चीज़ों पर, पहला हरदयाल स्कूल हरियाणा पर और दूसरी बात हुई है सीकर राजस्थान पर। हरदयाल स्कूल हरियाणा के रिस्पेक्ट में NTA ने ना दो दो अलग अलग स्टेटमेंट दे दिए जिसकी वजह से कंफ्यूजन क्रिएट हो गई। देखो क्या होता है, NTA ने अपनी पिछली हियरिंग्स में SUPREME COURT के जजेस को ये बताया कि क्या प्रोसीजर फॉलो होता है। NTA के ऑफिस से क्वेश्चन पेपर्स जहां जहां NEET के सेंटर पड़े हैं उन सिटीज़ के केनरा बैंक और एसबीआई बैंक में भेजे गए। अब क्या हुआ, फिफ्थ मई की सुबह केनरा बैंक और एसबीआई बैंक से ये क्वेश्चन पेपर जहां जहां सेंटर पड़े थे वहां भेजे गए। NTA ऑफिस से सिटी के केनरा बैंक एसबीआई बैंक में, केनरा बैंक और एसबीआई बैंक से फिफ्थ मई की सुबह डिफरेंट एग्जामिनेशन सेंटर्स में, जिन जिन स्कूल्स में सेंटर पड़ेंगे वहां क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए। हरदयाल स्कूल का ये मामला आ रहा है कि हरदयाल स्कूल में केनरा बैंक वाले क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए, बल्कि उनको एसबीआई बैंक वाले क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कराने चाहिए थे। इसके रिस्पेक्ट में NTA के लॉयर्स ने दो अलग-अलग स्टेटमेंट दे दिए। पहले उन्होंने कहा कि हरदयाल स्कूल में गलती से क्या हो गया, केनरा बैंक के क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए, लेकिन उन्हें एसबीआई बैंक के क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कर देने चाहिए थे। तीन घंटे बीस मिनट बच्चों ने केनरा बैंक वाले क्वेश्चन पेपर ही सॉल्व करे, बल्कि उन्हें तो एसबीआई वाले क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने चाहिए थे। लेकिन कुछ मिनट बाद उन्होंने अपना स्टेटमेंट चेंज कर दिया और कहा कि हाँ, हरदयाल स्कूल में गलती से केनरा बैंक वाले क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए, लेकिन आधे घंटे बाद उन्हें वापस से एसबीआई वाले क्वेश्चन पेपर, जो सही क्वेश्चन पेपर थे उस स्कूल के बच्चों के लिए, वो दे दिए गए और बच्चों ने फिर एसबीआई वाला क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया। जो आधे घंटे उन्होंने केनरा बैंक वाला क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था, उस टाइम को कंपनसेट करने के लिए हमने हरदयाल स्कूल के बच्चों को ग्रेस मार्क्स दिए हैं और इसकी वजह से कुछ बच्चों ने 718 ऑन 720 और 719 ऑन 720 स्कोर किया है। इसी की वजह से हमने ग्रेस मार्क्स दिए हैं, जिसे कि हम लॉस ऑफ टाइम को कंपनसेट करने वाली बात कह रहे थे, है ना। तो NTA ने एक ही हियरिंग में दो दो अलग स्टेटमेंट दे दिए। पहले स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि बच्चों ने पूरे तीन घंटे बीस मिनट केनरा बैंक वाला क्वेश्चन सॉल्व किया। दूसरे स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि बच्चों ने सिर्फ आधे घंटे केनरा बैंक वाला क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया, आधे घंटे बाद उन्हें एसबीआई वाला क्वेश्चन पेपर दे दिया था। तो जो आधा घंटा उनका वेस्ट हो गया केनरा बैंक वाला पेपर करने में, उस आधे घंटे को कॉम्पनसेट करने के लिए हमने हरदयाल स्कूल के बच्चों को ग्रेस मार्क्स दिए, जिसकी वजह से दो बच्चों के, एक के 718 ऑन 720 और एक के 719 ऑन 720 आए। एक तो इस पे बात हुई और इस पे भी फाइनल कंक्लूजन नहीं निकला, सीधे अगले टॉपिक पे जंप हो गया जो कि आया सीकर राजस्थान का। भाई सीकर राजस्थान का इस साल का रिजल्ट बहुत आउटस्टैंडिंग कहा जा रहा है, लेकिन इसमें घपला माना जा रहा है। जो लॉयर्स RENEET 2024 को सपोर्ट कर रहे हैं वो सभी लॉयर्स कह रहे हैं कि सीकर राजस्थान में टोटल 49 एग्जामिनेशन सेंटर्स थे। इन 49 में से सिर्फ एक ही सेंटर था जो कि केंद्रीय विद्यालय था, सरकारी स्कूल था, बाकी 48 सेंटर्स प्राइवेट स्कूल्स थे। और इन प्राइवेट स्कूल्स में भी एक स्कूल तो ऐसा था जहां पर एग्जामिनेशन सिटी कोऑर्डिनेटर स्कूल के खुद प्रिंसिपल ही थे और जो इन्विजिलेटर थे वो स्कूल के टीचर्स ही थे।
तो फिर RENEET को सपोर्ट करने वाले लॉयर्स कह रहे हैं कि प्राइवेट स्कूल था, स्कूल के टीचर ही इन्विजिलेटर थे, यानी कि घपले के चांसेस ज़्यादा थे। इसकी वजह से सीकर राजस्थान का रिजल्ट इस साल बहुत ज़्यादा अच्छा देखा गया। उन्होंने एक डेटा भी प्रोवाइड कराया जिसमें उन्होंने कहा कि सीकर राजस्थान में इस साल आउट ऑफ थाउजेंड स्टूडेंट्स जो सीकर राजस्थान के सेंटर पर जिन्होंने पेपर दिया, थाउजेंड स्टूडेंट्स में से एट स्टूडेंट्स ने सेवन हंड्रेड प्लस स्कोर किया, सिक्सटी नाइन स्टूडेंट्स ने सिक्स फिफ्टी प्लस स्कोर किया, वन हंड्रेड फिफ्टीन स्टूडेंट्स ने सिक्स हंड्रेड प्लस स्कोर किया, 241 out of the thousand students of Sikar 550 plus score किया। तो वो कह रहे हैं इतने ज़्यादा बच्चे टॉप रैंकर्स में इसलिए आ रहे हैं क्योंकि इन सभी बच्चों ने प्राइवेट स्कूल में जाकर पेपर दिया और उन प्राइवेट स्कूल में भी इन्विजिलेटर उसी स्कूल के टीचर्स थे, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि चीटिंग करवाई गई होगी, कुछ ना कुछ घपला कर दिया गया होगा। हालांकि ये पॉइंट मुझे इतना ज़्यादा वैलिड नहीं लगा क्योंकि पिछले सालों में भी जब NEET का पेपर हुआ है तो प्राइवेट स्कूल में सेंटर पड़े हैं। मैं खुद सिटी सेंटर जाया करती थी बच्चों के इंटरव्यू लेने, तो बहुत सारे प्राइवेट स्कूल में पिछले सालों में भी NEET का पेपर कंडक्ट करवाया गया है। तो फर्स्ट हाफ की जो हियरिंग भी है बच्चों, इन्हीं दोनों मुद्दों पर भी है। हरदयाल स्कूल में केनरा बैंक का पेपर सॉल्व करवाया गया, बल्कि एसबीआई का करवाना चाहिए था। सीकर राजस्थान का रिजल्ट इस साल बहुत अच्छा आया गया। इसका रीजन ये कह रहे हैं कि प्राइवेट स्कूल में सेंटर पड़े थे और प्राइवेट स्कूल के टीचर ने ही हो सकता है क्या पता घपला करवाए हो, जिसकी वजह से टॉप रैंकर सीकर राजस्थान में ज़्यादा देखे गए हैं। अब देखते हैं सेकेंड हियरिंग में क्या डिस्कशन होता है। सेकेंड हियरिंग की समरी भी मैं आप लोगों को जल्दी प्रोवाइड करा दूंगी। प्लीज़ पैनिक मत होइएगा। आई होप आज फाइनल जजमेंट आ जाए क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा लंबी खिंच गई है, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो रहा है इस चीज़ के चलते। लेट्स सी बच्चों क्या कहती है सेकंड कोर्ट की hearing. Thank you so much for watching this video and stay tuned for upcoming videos. Thank you.